तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस video में। दोस्तों, आज इस video में बात करेंगे कि आप mutual fund में स्विच कैसे कर सकते हैं, एक plan से दूसरे plan में कैसे स्विच किया जा सकता है। तो चलिए दोस्तों, video की शुरुआत करते हैं। उससे पहले दोस्तों आपको बता दें, आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को Subscribe करें और video पसंद आए तो video को लाइक करें। तो दोस्तों आप groww app को ओपन कर लेंगे और डैशबोर्ड साइड में जाएंगे। डैशबोर्ड में जाने के बाद आपको इधर अपना fund दिख जाएगा। तो कौन से fund को आप स्विच करना चाहते हैं, तो मैं इधर अपना fund सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद अगला पेज ओपन होगा। अगला पेज ओपन होने के बाद आप इधर ऊपर देखेंगे कि थ्री डॉट का आइकॉन दिखाई दे रहा होगा। जब आप थ्री डॉट पे जाएंगे तो इधर नीचे स्विच आ जाएगा, स्विच लिखा दिखाई दे रहा है। ऊपर जो थ्री डॉट पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे आपको स्विच लिखा दिखाई देगा। जब आप स्विच पे क्लिक करेंगे तो अगला पेज ओपन हो जाएगा। अगले पेज में इधर आप देखेंगे कि fund की कौन-कौन सी स्कीम है जिसमें आप स्विच कर सकते हैं। fund आपको इन्हीं स्कीमों में स्विच करने की परमिशन देता है। इनके अलावा आप और किसी fund में स्विच नहीं कर सकते। उसी fund की जो और स्कीम है उनमें आप स्विच कर सकते हैं। अपना पैसा उस स्कीम से निकाल के इस स्कीम में लगा सकते हैं। वो स्कीम आपका अच्छा return ना दे रहा हो या कुछ खराबी आ गई हो उसमें, जो भी हो जिस वजह से आप स्विच करना चाहते हैं। तो इधर मैं सिलेक्ट कर लूँगा कोई भी जो आपको पसंद आए, जो अच्छा return दे रही हो, उस स्कीम में आप पैसा अपना लगा सकते हैं। और दोस्तों स्विच करते समय आप एक बात याद रखना कि स्विच करने के लिए आपको capital gain tax और exit load भी देना होगा। अगर आप स्विच करते हैं तब भी आपको exit load और capital gain tax देना होगा। तो दोस्तों मैं इधर सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं सिलेक्ट करने के बाद अगले पेज में जाएंगे तो अगला पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपका दिखा रहा है कि मेरा exit load पाँच रुपये लग रहा है। मेरा exit load पाँच रुपये, मेरा पाँच सौ रुपये तो मेरा पाँच रुपये exit load लग रहा है। आपका जितना रुपये होगा उतना exit load लगेगा। तो दोस्तों नीचे दिखाई दे रहा होगा प्रोसीड। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा और दो तीन दिन में आपका पैसा स्विच हो जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों video पसंद आया होगा। video पसंद आया हो तो video को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद।